अरमान होते हैं कि काश मेरा घर अपना होता। तो पांच करोड़ सत्तर लाख रुपए का प्रॉफिट होने की संभावना हो सकती है। और ये तो किराए के मकान में रहता है, अरे इनकी क्या है, ये तो किराएदार हैं, आज यहाँ कल कहीं और होंगे। लोग बंगले तक किराए पर लेते हैं, फार्म हाउसेस तक किराए पर लेते हैं। बीस साल के लिए वो प्रॉपर्टी बैंक की प्रॉपर्टी है, तो बैंक तुम्हें वहां से भगाएगा और तुम्हारी प्रॉपर्टी को नीलाम कर देगा। दोस्तों नमस्कार। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि भाई गाड़ी आप खरीदना चाह रहे हैं तो गाड़ी फुल पेमेंट मतलब वन टाइम पेमेंट देके खरीदें या पैसा होने के बावजूद भी उसको ईएमआई पर लें, या मान लीजिए आपके पास पैसा नहीं है तो कुछ डाउन पेमेंट देके ईएमआई पर लें। ऐसा क्यों होता है कि दुनिया के अमीर लोग गाड़ी खरीदते समय ईएमआई पर जरूर खरीदते हैं? तो उस वीडियो को काफी लोगों ने पसंद किया। लोगों ने हमसे ये कमेंट करके भी पूछा कि सर गाड़ी की बात तो हम समझ गए, ये कैलकुलेशन भी समझ में आ गई, पर यह बताओ कि अपना मकान खरीदें या मकान किराए पर लें, इन दोनों में से कौन सा वाइबल है। देखिए फ्रेंड्स, ये डिपेंड करता है कि आपका फाइनेंशियल पोजीशन क्या है और आपके सर्कमस्टांसेस किस तरह के हैं। आज हम बात करेंगे कि घर खरीदें या किराए पर लें, इन दोनों का कंपैरिजन हम चेक करने वाले हैं। जब भी हम घर की बात करते हैं ना दोस्तों, तो फाइनेंशियल डिसीजन से पहले बहुत सारे ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं जो हमें देखने होते हैं। जैसे जब आप घर खरीदने की बात करते हैं ना, तो ये उन लोगों से पूछो जो लोग किराए पर रहते हैं। सेंटिमेंट्स लोगों के बहुत जुड़े होते हैं। अब सेंटिमेंट्स का मतलब क्या है, जो व्यक्ति अपने घर में रह रहा ना, उसको इस बात की फीलिंग नहीं है कि अगर वो किराए के मकान पर रहता और मकान मालिक कुछ भी कहता तो कैसा उसके दिल पर बीतती। तो सेंटिमेंट्स की बात को हम छोड़ देते हैं। इमोशंस बहुत जुड़े होते हैं घर को लेकर। कई बार हम ये देखते हैं कि पैसा ही सब कुछ नहीं है, पैसा बचाना ही सब कुछ नहीं है, पैसा इन्वेस्ट करना ही सब कुछ नहीं है। कुछ लोगों के इमोशंस जुड़े होते हैं। जैसे अगर हम हमारे पुराने बुजुर्ग लोगों को देखेंगे, दादा दादी को देखेंगे, माता पिता को देखेंगे और अपने पूर्वजों को देखेंगे, तो वो उनके इमोशंस घर को लेकर जुड़े होते हैं कि भाई घर अपना होना चाहिए, छत अपनी होनी चाहिए, ज़मीन अपनी होनी चाहिए, जड़ से मकान अपना होना चाहिए, हमें फ्लैट पसंद नहीं है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। और बाद में फीलिंग्स भी। कई बार क्या होता है, जो लोग किराए पर रहते हैं ना, उनको एक फीलिंग होती है कि यार काश मेरा अपना घर होता। और आप देखिए आज बिल्डर्स भी जो एडवर्टीजमेंट करते हैं ना, वो ह्यूमन साइकोलॉजी को टच करते हैं। अरे अपना घर तो अपना होता है, ऐसा बोलते हैं ना, क्योंकि उनको पता है कि इमोशन जुड़े होते हैं, फीलिंग जुड़ी होती हैं, सेंटिमेंट्स लोगों के जुड़े होते हैं। लेकिन इन सभी चीज़ों के हिसाब से अगर आप डिसीजन लेते हैं तो वो आपका पर्सनल डिसीजन है कि घर खरीदें या किराए पर लें। पर आज मैं बात करने वाला हूं फाइनेंशियल पावर के बेस पर हमें कब डिसाइड करना है कि घर खरीदना चाहिए या किराए पर लेना चाहिए, इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। तो पहले कंपेयर कर लेते हैं कि क्या बेनिफिट है या क्या नुकसान है अगर आप घर खरीदते हैं या किराए पर लेते हैं, इन दोनों के कंपैरिजन हम लोग कर लेते हैं। तो पहली बात करते हैं रेंट की। सबसे पहली बात है, अगर आप कहीं वर्किंग एम्प्लॉय हैं तो आपके पास, अगर आप रेंटेड हाउस में रहते हैं तो फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ लोकेशन है। मान लीजिए आप दिल्ली के पास में गुड़गांव जॉब करते हैं और आपकी कंपनी इस तरह की है कि छः महीने आपकी जॉब गुड़गांव रहेगी, फिर आपको गाजियाबाद शिफ्ट कर देंगे, फिर आपको देहरादून शिफ्ट कर देंगे, फिर आपको चेन्नई भेज देंगे। तो यहाँ पर अगर आपका घर अपना है तो उस कंडीशन में भी आपको अपना घर होते हुए भी कहीं और जाकर किराए पर रहना पड़ेगा। तो रेंटेड हाउस में क्या आपको फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ लोकेशन मिल जाती है कि आपने छः महीने गाजियाबाद में जॉब की, छः महीने नोएडा में जॉब की, छः महीने आपने हरिद्वार में जॉब की, छः महीने आपने चेन्नई में जॉब की, तो जहां गए वहीं किराए पर लिया, आराम से काम किया और जब ट्रांसफर हुआ तो अपना सामान पैक किया, दूसरी जगह जाकर फिर किराए पर ले लिया। टेंशन ही नहीं कि मेरी प्रॉपर्टी का क्या होगा। और यहाँ पर फिक्स लोकेशन हो जाती है कि आपने एक जगह घर लिया हुआ है तो वो आपकी लोकेशन फिक्स रहने वाली है। अगर ट्रांसफर हुए तो आपको देखना पड़ेगा कि उस घर को कैसे मैनेज करें, या किराए पर उठाएं, या लॉक रखें, या किसी की सुपुर्दगी में उसको दें। ये बड़ी समस्या हो जाती है। अगला कंपैरिजन हमें क्या बताता है, अगर आप किराए पर घर लेते हैं ना तो आपको बहुत ज्यादा फंड रिक्वायर्ड नहीं है। आपको कितना पैसा देना है, तीन महीने का एडवांस सिक्योरिटी और एक महीने का एडवांस रेंट। मतलब एक मकान में जितनी बड़ी इन्वेस्टमेंट है उसका बहुत छोटा सा हिस्सा, ना के बराबर हिस्सा आप किसी को भी दें, आराम से उस घर में रहें। और यहां पर क्या होता है, आपको huge budget and funds required होता है। एक मकान खरीदना ना लोगों का सपना होता है, उनके अरमान होते हैं कि काश मेरा घर अपना होता। तो यहां पर वो पूरी जिंदगी बिता लेते हैं पैसा कमाने में और उस पैसे से जाकर अपना एक आशियाना, अपना एक घर, अपना एक घोंसला तैयार करते हैं और ये फीलिंग करते हैं वाह मैं तो अपने घर में बैठा हूं। ये साइकोलॉजी समझना बहुत जरूरी है कि फाइनेंशियल वाइबिलिटी कैसे होने वाली है। उसके बाद जब आप किराए पर रहते हैं ना तो आपके पास अपने पड़ोसियों को चुनने का अधिकार होता है। अब कहोगे पड़ोसी को थोड़ी भगा देंगे, अरे आप तो जा सकते हैं। आप ऐसी जगह पहुंच गए जहां माहौल अच्छा नहीं था, पड़ोसी अच्छे नहीं थे, तो आपने वो मकान खाली करके कहीं और ले लिया। लेकिन वही बिल्डिंग अगर आपकी अपनी होती है तो आपका नेबरहुड जो रहेगा, जो पड़ोस रहेगा, वो बिल्कुल फिक्स रहेगा, आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते। आपको देखना है कि आपको घर खरीदना है या किराए पर लेना है, ये डिफरेंशिएशन बहुत ज्यादा रहता है। Cost of repair and maintenance आती ही नहीं है अगर आपने मकान किराए पर लिया है। आप देखिए ज्यादातर किराएदार क्या देखता है कि बढ़िया बिल्डिंग हो, बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया हो, रिपेयर एंड मेंटेनेंस बिल्कुल ठीक से हो, वो मकान किराए पर लेता है। यहां तक कि कई बार व्हाइट वॉश भी करी कराई मिल जाए, फर्नीचर भी लगा लगाया मिल जाए, वो भी नया, वो किराएदार ऐसी प्रॉपर्टी ढूंढता है। इसका मतलब जैसे ही वो प्रॉपर्टी पुरानी होगी, उसका फर्नीचर पुराना होगा, उसमें मेंटेनेंस का काम आना शुरू हो जाएगा, वो खाली करके किसी दूसरी नई बिल्डिंग में चला जाएगा। लेकिन अगर आपकी अपनी बिल्डिंग है तो आपको रेगुलर उसको मेंटेन करना है, रिपेयर कराना है, रिनोवेशन कराना है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा खर्चा है। खुद की प्रॉपर्टी होने के बाद भी रिपेयर एंड मेंटेनेंस उसके लिए एक लाइबिलिटी है। ये तो रहे कुछ ऐसे कंपैरिजन जिसमें भी डिसाइड कर सकते हैं कि रेंट पर लेना चाहिए या खरीदना चाहिए। इसके अलावा रेंट जो कॉस्ट होती है ना, वो पर एनम अप्रिशिएट होती है। आप जनरली अगर बिजनेस ट्रेड में देखें या रेजिडेंशियल ट्रेड में देखें, जहां पर किराए का काम होता है, वहां पर क्या होता है कि भाई आपने थ्री मंथ का एडवांस दिया सिक्योरिटी के रूप में, वन मंथ एडवांस रेंट दिया, और आफ्टर एवरी ईयर टेन परसेंट, कहीं पर फाइव परसेंट, कहीं पर फिफ्टीन परसेंट रेंट अप्रिशिएट हो जाता है। अगर आज आपका रेंट मान लीजिए दस हज़ार रुपये है तो एक साल बाद वो ग्यारह हज़ार रुपये हो जाएगा, दस परसेंट बढ़ जाएगा। और उसके अगले साल ग्यारह हज़ार प्लस ग्यारह सौ रुपये और बढ़ जाएगा, तो वो रेंट इस तरह से बढ़ता रहता है। लेकिन अगर आप प्रॉपर्टी में देखें तो प्रॉपर्टी की वैल्यू अप्रिशिएट होती है, प्रॉपर्टी की कीमत बढ़ती जाएगी। जनरली अगर आपकी बहुत प्राइम लोकेशन है ना, तो हर चार पाँच साल बाद आपका प्रॉपर्टी का जो वैल्यू है वो डबल हो जाता है। कई बार तो ये देखा गया नॉर्मल एरियाज हैं जहां पर प्रॉपर्टी दस साल में डबल होती है, कई जगह ऐसा है कि बीस साल में भी उतनी वैल्यू नहीं रही जितनी वैल्यू उसकी पहले थी। तो ये तो डिपेंड करता है उसकी लोकेशन क्या है, वहाँ की टेरिटरी किस तरह की है, वहाँ का डेवलपमेंट किस तरह का है, गवर्नमेंट की उस स्टेट के लिए या उस जोन के लिए क्या पर्टिकुलर पॉलिसीज हैं, इस पर भी डिपेंड करता है। नेक्स्ट जो कंपैरिजन हम करते हैं ना, वो क्या होता है, low percentage of interest value. अब आप कहेंगे इसमें इंटरेस्ट की बात कहां से आ गई, मैंने तो मकान किराए पर लिया है। अब जो मारवाड़ी व्यापारी होता है या जो इन्वेस्टर होता है वो एक कैलकुलेशन और लगाता है कि एक करोड़ रुपए अगर मैं इन्वेस्ट करता प्रॉपर्टी पर और उसका एक परसेंट का रिटर्न मतलब सालाना बारह परसेंट का रिटर्न भी होता तो एक लाख रुपए महीने उसकी वैल्यू होती, इंटरेस्ट की वैल्यू होती। अब वो प्रॉपर्टी मुझे किराए पर मिल रही है और बीस हजार में मिल रही है, मतलब बीस पैसे का, पच्चीस हजार में मिल रही है, पच्चीस पैसे का ब्याज है। तो बनिया व्यापारी ये चीज जरूर कैलकुलेट करता है, बिजनेस ओनर भी कैलकुलेट करता है कि कितने परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट होता अगर उस प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट कर देता। और यहां पर अगर हम देखते हैं high percentage of interest value हो जाती है। क्यों? अगर आपने वो वही पैसा इन्वेस्ट ना करके किसी से उधार लेकर प्रॉपर्टी में लिया गया है तो आपको एक लाख रुपए महीने देने पड़ रहे हैं ऐसी प्रॉपर्टी का जिसको आप बीस हजार में किराए पर ले सकते हैं, पच्चीस हजार में किराए पर ले सकते हैं। ये कैलकुलेशन भी आपको चेक करनी है। उसके बाद लो और नो पीस ऑफ माइंड। ज्यादातर क्या होता है जब हम किराए पर रहते हैं ना और ऐसी बिल्डिंग में रहते हैं जहां ऊपर आप रह रहे हैं, नीचे मकान मालिक है और उसमें कोई और किराएदार भी है, तो वहां चिकचिक बनी रहती है। लेकिन जहां पर आपको इंडिविजुअल फ्लैट मिल जाता है तो चिकचिक रोजाना की तो नहीं होती, लेकिन महीने में एक बार आपका रेंट टाइम पर नहीं गया तो वो बोलेगा, आपको लगेगा यार मेरा पीस ऑफ माइंड नहीं है, मैं यहाँ शांति से नहीं रह पा रहा हूँ। जबकि ऐसा होता नहीं है। आपका पड़ोसी अगर बढ़िया ना हो और बिल्डिंग आपकी अपनी हो तब भी पीस ऑफ माइंड नहीं होगा। तो ये तो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप कैलकुलेट कैसे करते हैं। अपना मकान हो तो पीस ऑफ माइंड ये लगता है कि यार अपना घर है, किसी को किराया नहीं देना। पर ये कैलकुलेशन आप अमाउंट से, फाइनेंशियल वाइबिलिटी से करेंगे तो पता लगेगा कि क्या डिफरेंस रहता है। उसके बाद लेस सोशल वैल्यू और स्टेटस, ये बात तो बिल्कुल पक्की है कि अगर आप किराए के मकान में रहते हैं ना तो सोशल सर्कल में देखिए आपका पैसा जो आपने कमाया है ना, आप किसी को दें या ना दें, लेकिन आपका पैसा जितना आपके पास है उसके हिसाब से आपका सोशल स्टेटस डेवलप होता है। अगर आप किराए के मकान में रहते हैं ना, कितने भी फाइनेंशियली साउंड हों, सोशल स्टेटस में होता, अरे ये तो किराएदार है, अरे ये तो किराए के मकान में रहता है, अरे इनकी क्या है, ये तो किराएदार है, आज यहाँ कल कहीं और होंगे। लेकिन वही जब मकान आपका अपना होता तो हाई सोशल स्टेटस और सोशल वैल्यू आपकी होती है। लोग कहते हैं अरे नहीं भाई, शर्मा जी की अपनी बिल्डिंग है, गुप्ता जी की अपनी बिल्डिंग है, भाई साहब का अपना मकान है, अपनी कोठी है, अपना बंगलो है। लोग बंगले तक किराए पर लेते हैं, फार्म हाउसेस तक किराए पर लेते हैं।
फाइन, तो ये less social value, social status हो जाती है, यहाँ बढ़िया हो जाती है। और ऑलवेज अ लाइबिलिटी, क्योंकि मकान आप किराए पर ले रहे हैं, जब तक आप उसको यूज करेंगे आपको किराया देना ही पड़ेगा। जब आप किराया नहीं देंगे तो खाली करने का नोटिस आ जाएगा और खाली करना पड़ जाएगा। जबकि अपनी वैल्यू होती है तो कंसीडर एज अ इन्वेस्टमेंट और एसेट। अब ये डिपेंड करता है कि आप उस प्रॉपर्टी को कैसे यूज कर रहे हैं। ये एक अलग मुद्दा है कि वो कॉमर्शियल प्रॉपर्टी है, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी फॉर इन्वेस्टमेंट है, property for future growth possibility है। ये बहुत सारे ऐसे ऐसे आ, मतलब आ, तरीके हैं जिससे हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं कि भविष्य में उसकी क्या वैल्यू होने वाली है। तो ये तो बात रही जब हम प्रॉपर्टी को खरीदना चाहें या किराए पर लेना चाहें तो क्या कंपैरिजन हमें करना चाहिए। अब इसको ना मैं एक ऐसे एग्जाम्पल से आपको बताता हूं जो 100% फाइनेंशियल वायबिलिटी को समझाता है। ये मान लेते हैं कि आप एक प्रॉपर्टी किराए पर लेना चाहते हैं और वो प्रॉपर्टी आपको बीस हजार रुपए रेंट पर मिल जाती है, या आप एक प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं जिसकी वैल्यू एक करोड़ रुपए है और जैसे तैसे करके आपने बीस लाख रुपए इकट्ठे कर लिए हैं कि यार मेरे पास बीस लाख रुपए एट्टी परसेंट का लोन करा लूंगा, एक ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। या आपके पास बीस लाख रुपए उसको मैं इन्वेस्ट कर दूंगा और बाद में देखता हूं क्या होता है। तो कंपैरिजन कैसे करना है उसको मैं एक एग्जाम्पल के रूप में आपको बताता हूं। मान लीजिए आप एक प्रॉपर्टी डाउन पेमेंट देकर खरीदने आ रहे हैं और एट्टी परसेंट का आप लोन करा लेंगे, है ना, क्योंकि आजकल बैंक्स ने बहुत अच्छी स्कीम की हुई है कि आपकी प्रॉपर्टी है मार्केट वैल्यू का एट्टी परसेंट तक लोन कर देते हैं। अगर आपकी जो सिबिल स्कोर है वो बहुत अच्छा है तो, और पॉसिबिलिटी ऑफ इनकम अच्छी है, भविष्य में भी अच्छी इनकम की संभावना है, तो आपको लो रेट ऑफ इंटरेस्ट पर भी लोन मिल जाता है। जनरली हम लोन स्लैब देखें ना दोस्तों, ये करंट लोन स्लैब है जनवरी 2024 के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप लोन स्लैब देखें तो अगर सैलरीड एम्प्लॉय है तो सवा नौ से लेके नौ पैंसठ तक, और सेल्फ एम्प्लॉयड है तो नौ चालीस से नौ अस्सी, nine point eight zero percent तक रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है। अगर लोन आप पैंतीस लाख तक का लेते हैं, पैंतीस से पचहत्तर लाख लेते हैं तो वही रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है nine point five zero to nine point eight zero अगर सैलरीड है, और सेल्फ एम्प्लॉयड है तो nine point six five to nine point nine five percent. पचहत्तर लाख से ऊपर का लोन लेते हैं तो nine point six to nine point nine zero, मतलब दस परसेंट के आसपास, और यहाँ दस से थोड़ा सा भी फालतू हो सकता है। और ये वेरी करता है, हर बैंक का एक अपना एक स्लैब है, हर बैंक का अपना एक तरीका है। और बैंक ये भी देखता है कि उसको रिस्क कितना हो रहा है, क्योंकि आपकी फाइनेंशियल पावर, आपकी पेइंग कैपेसिटी, सब कुछ चेक की जाती है। अब हम ये मान लेते हैं कि भाई आपने डिसाइड कर लिया कि नहीं भाई मुझे तो मकान अपना ही खरीदना है, और उस प्रॉपर्टी की वैल्यू एक करोड़ रुपए है, और जैसे तैसे करके आपने बीस लाख रुपए इकट्ठे कर लिए। अब बीस लाख रुपए की पेमेंट देने के बाद आपने अस्सी लाख रुपए का लोन ले लिया। अब उस लोन की कितनी ईएमआई आने वाली है जिस घर में आप खरीद कर उसमें रहने वाले हैं। तो मान लेते हैं, देखिए आप यहाँ चेक कर लीजिएगा, ये सब मैं आपको जो दिखा रहा हूँ बिल्कुल लाइव है, आप इंटरनेट के माध्यम से चेक कर सकते हैं। आप गूगल पे चेक कर लीजिए home loan EMI calculator, तो वो सारा आपके सामने आ जाएगा। मैं इसका लिंक भी डायरेक्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां आप चेक करके क्लिक करके डायरेक्ट देख लीजिए कितना लोन आपको चाहिए और क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है। तो मान लेता हूं 20 लाख रुपए आपने डाउन पेमेंट दे दी, 80 लाख रुपए का आपने लोन करा लिया और 20 साल का आपने लोन कराया। दोस्तों नंबर ऑफ ईयर भी ना आपके एज के हिसाब से मिलेंगे। अगर आप यंग एज के हैं तो आपको 20 साल के लिए भी मिल जाएगा। कोई आदमी 50-70 साल का हो, वो कहे जी 20 साल के लोन लेना है, तो पॉसिबिलिटी ऑफ लाइफ स्पैन बहुत छोटी है, इतने लंबे समय के लोन मिलेगा ही नहीं उसको, या मिलेगा तो हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट में मिलेगा और इस गारंटी में मिलेगा कि इसके मरने के बाद इसकी आने वाली पुश्तें इसको भरपाई करेंगी, है ना। तो 80% आपने लोन ले लिया, 80 लाख रुपए का लोन है 20 साल के लिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट अभी मैंने कैलकुलेट कर लिया 9%। तो जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो देखो लोन अमाउंट कितना, 80 लाख रुपए। इंटरेस्ट पेबल जो आपने इंटरेस्ट पे किया वो है बानवे लाख चौहत्तर हजार सात सौ अड़तीस रुपए। 80 लाख रुपए पे अगले 20 साल में आप बानवे लाख रुपए इंटरेस्ट पे कर देंगे। टोटल आपने पेमेंट किया एक करोड़ बहत्तर लाख चौहत्तर हजार सात सौ अड़तीस रुपए। इतनी पेमेंट आपको करनी है उस मकान की जो सो कॉल्ड आपकी अपनी प्रॉपर्टी है अगले 20 साल के लिए। लेकिन अगर देखा जाए ना, अगले 20 साल के लिए वो प्रॉपर्टी बैंक की प्रॉपर्टी है और बैंक ने आपको किराए पर दिया हुआ है। इस गारंटी पर अगर आप किराया टाइम पर देते रहे तो 20 साल बाद ये प्रॉपर्टी आपको दे देंगे। सच बता रहा हूं, ये बड़े कड़वी बात हो सकती है जो लोग होम लोन लेते हैं और ये सोच के लेते हैं हाँ हम सुकून की बात है, हम तो अपने घर में हैं, तो वो बैंक के घर में रह रहे हैं जिसकी ईएमआई वो दे रहे हैं, नहीं देंगे तो बैंक तुम्हें वहां से भगाएगा और तुम्हारी प्रॉपर्टी को नीलाम कर देगा और अपना पैसा वसूल कर लेगा। अब इसी का दूसरा सिनेरियो हम मान लेते हैं कि भाई आपने क्या सोचा कि यार 20 लाख रुपए भी मेरे चले गए जो बड़ी मेहनत से इकट्ठे किए हुए थे, और मेरे सर पर बोझ कितना आ गया, इकहत्तर हजार नौ सौ अठहत्तर रुपए, बहत्तर हजार रुपए महीने की लाइबिलिटी खड़ी हो गई। अगले 20 साल तक हर महीने बहत्तर हजार रुपए आपको देने ही देने हैं, इनकम आए या ना आए, सेविंग हो या ना हो, खर्चे ज्यादा हो या कम हो, सब कुछ आपको मैनेज करना है। प्लानिंग बड़ी तगड़ी करनी पड़ेगी। बिजनेस में कई बार लॉस भी होता है, कई बार अच्छा प्रॉफिट भी होता है, कई बार ब्रेक इवन पे भी चलता है। सैलरीड इंप्लॉई है, सोचेंगे मेरी तो जॉब लगी हुई है, अरे जॉब भी कई बार ऐसा होता है कि कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस हुए कि आपको टर्मिनेट कर दिया या आपको रिजाइन करना पड़ गया या आपका खुदा ना खास्ता कोई मेडिकल इमरजेंसी हो गई, आप जा ही नहीं सकते जॉब पर, तो आपको सैलरी भी मिलने वाली नहीं है, है ना। तो ये एक सिनेरियो हमने कैलकुलेट कर लिया। अब हम ये मान लेते हैं कि 20 लाख आपके पास थे, 80 लाख का लोन ना लेकर आपने अपने 20 लाख रुपए का आपने डिसिप्लिन बना लिया। 20 लाख देने के बाद भी आपको बहत्तर हजार भरने पड़ रहे थे। आपने डिसिप्लिन बना लिया कि बहत्तर हजार तो मुझे खर्च करने ही करने हैं, अभी 20 लाख मैं किसी को दूंगा नहीं, ये 20 लाख मैं इन्वेस्ट कर दूंगा। तो हम करते हैं Compound Interest Calculator. देखिए यहां पर आपने इनिशियली 20 लाख रुपए इन्वेस्ट कर दिए, जो डाउन पेमेंट आप बैंक को देने, जो डाउन पेमेंट प्रॉपर्टी ओनर को देने वाले थे लोन लेने के लिए बैंक से 80 लाख रुपए का, वो आपने इन्वेस्ट कर दिया। और मैं ये मानता हूं कि जहां आपने इन्वेस्ट किया वो ऐसी अपॉर्चुनिटी है जहां आपको 12% का रिटर्न मिल जाएगा, मतलब 1% पर मंथ का, 12% पर एनम का। अब आप कहेंगे ऐसी कौन सी जगह है, तो मैंने सैकड़ों वीडियो बना रखी है how to invest in share market to get maximum return. Share बाजार में ना बहुत स्पेकुलेशन है, बहुत अप एंड डाउन है, लेकिन उसके बावजूद भी लॉन्ग टर्म में अगर शेयर मार्केट का रिटर्न देखेंगे तो तेरह परसेंट, चौदह परसेंट, पंद्रह परसेंट, अट्ठारह परसेंट तक का रिटर्न लेना बहुत आसान है अगर आप सही तरीके से इन्वेस्टिंग को समझ लेते हैं और पेशेंस रख के लंबे समय तक निवेश करते रहते हैं। मार्केट के उतार चढ़ाव का ज़्यादा ध्यान नहीं देते तो आप आसानी से बारह से अट्ठारह परसेंट का रिटर्न ले सकते हैं। मैंने कैलकुलेट किया अट्ठारह परसेंट की जगह बारह परसेंट का रिटर्न बीस साल के लिए, और मैंने क्या कहा कि आपको बहत्तर हजार रुपए देने ही थे बीस लाख देने के बाद लोन की ईएमआई, बीस लाख भी आपके आप ही के पास निवेश पड़े हुए हैं और बहत्तर हजार रुपए में से बीस हजार रुपए की प्रॉपर्टी आपने किराए पर ले ली, तो बाकी आपके पास बचे बावन हजार रुपए। उस बावन हजार को आपने हर महीने एसआईपी के माध्यम से, नए शेयर खरीदने के माध्यम से इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। तो बावन हजार रुपए हर महीने in the beginning of every month क्यों लिया है? अरे किराया मकान मालिक भी एडवांस लेता है, तो हर महीने बावन हजार रुपए आपने डिपॉजिट किया और हर साल उसको बढ़ाया भी नहीं, जबकि किराया आपका बढ़ता रहेगा। मान लो आप घटा भी लेना इसको, आज आपका किराया बीस है फिर बाईस हो जाएगा, तो यहाँ बावन की जगह पचास कर लेना। वो Calculations आप करके चेक कर सकते हैं। अगले बीस साल बाद में आपकी फ्यूचर प्रोजेक्शन वैल्यू कितनी होगी? इन्वेस्टमेंट हो जाएगी फ्यूचर की छह करोड़ इकहत्तर लाख पिचहत्तर हजार सात सौ सत्तावन। टोटल इंटरेस्ट आया पांच करोड़ छब्बीस लाख पिचानवे हजार सात सौ सत्तावन रुपए सैंतीस पैसे। इन्वेस्ट कितना किया था इनिशियली? बीस लाख रुपए, और आपको एडिशनल डिपॉजिट कितना करना पड़ा? एक करोड़ चौबीस लाख अस्सी हजार। कितना? बावन हजार पर मंथ के हिसाब से बीस साल तक। बारह परसेंट के रिटर्न के हिसाब से आप अगर कंपाउंड रिटर्न का कंपाउंड ग्रोथ देखेंगे ना, eight zero point eight zero eight point one seven percent का आपको नेट रिटर्न मिला है। और अगर इसको आप चेक करना चाहें तो Compound Interest Calculator से आप चेक कर सकते हैं। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप सेंटिमेंट्स को देखते हुए, इमोशंस को देखते हुए, फीलिंग्स को देखते हुए घर को खरीदने का डिसीजन लेते हैं, या अपनी फाइनेंशियल पोजीशन को देखते हुए फाइनेंशियल वायबिलिटी के हिसाब से उस पैसे को अपने ही पास रख के, जो बीस लाख रुपए खत्म हो जाने वाला था, अपने ही पास रख के अपने उस ईएमआई को बिना ईएमआई के बर्डन को झेलते हुए या एक लाइबिलिटी अपने सर पे लिए हुए आप बहत्तर हजार रुपये में से बीस हजार रुपये का किराए पर लेकर बावन हजार रुपये महीने इन्वेस्ट करते रहते हैं अगले बीस साल तक। अगर आप इस डिसिप्लिन को मेंटेन करते हैं तो रिजल्ट आपके सामने है कि या तो आपके पास कुल वैल्यू, टोटल वैल्यू जो हो जाएगी छह करोड़ इकहत्तर लाख रुपए होती, बीस लाख यहाँ इन्वेस्ट हो गया, ऐसा नहीं किसी और को दिया है, बीस लाख इन्वेस्ट हो गया, तो पांच करोड़ सत्तर लाख रुपए का प्रॉफिट होने की संभावना हो सकती है। अब ये कंपैरिजन जब आप करेंगे तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि दोनों में से कौन सा डिसीजन सही होगा और बीस वर्ष बाद उस प्रॉपर्टी की वैल्यू क्या होगी, इसका अंदाजा आप आज कैसे लगा सकते हैं। पिछले पांच सौ वर्षों से जब अयोध्या में लगातार राम जन्मभूमि का विवाद कोर्ट में चल रहा था तो लोगों को लग रहा था कि प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ेगी बढ़ेगी बढ़ेगी, लेकिन फिलहाल के कुछ महीनों में ही जिस प्रॉपर्टी को लोग दस लाख में नहीं खरीदते थे आज वो दो करोड़ में अवेलेबल नहीं है।
तो भविष्य में क्या होगा, गवर्नमेंट की क्या स्कीम्स आएंगी, वहां पर क्या फैसिलिटीज आएंगी, इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि भविष्य में क्या हो सकता है। बड़ा प्रश्न ये उठता है तो सर फिर लोग मकान खरीदते क्यों हैं? दोस्तों, हर व्यक्ति को फाइनेंशियल नॉलेज नहीं होती। कुछ लोग डिसीजन फाइनेंशियल नॉलेज के आधार पर लेते हैं, कुछ लोग इमोशंस के आधार पर लेते हैं, कुछ लोग सेंटिमेंट्स के आधार पर लेते हैं, कुछ लोग फीलिंग्स के आधार पर लेते हैं, कुछ लोग अपने माता पिता के ट्रेडिशनल फार्मूले को कॉपी करते हुए लेते हैं, कुछ लोग दूसरों की गाइडेंस के आधार पर निर्णय लेते हैं। तो ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप डिसीजन कैसे लेते हैं। आप अपने पैसे को अपने पास रख के अपनी सुविधा अनुसार इन्वेस्ट करते हुए ग्रोथ की ओर ले जाने के बाद उस समय पर आप आसानी से प्रॉपर्टी खरीदने का निर्णय लेंगे, या पहले ही दिन से पीस ऑफ माइंड के साथ अपने मकान में रह रहा हूं, बहत्तर हजार की लाइबिलिटी देते हुए उसका भुगतान करते रहेंगे। ये आपका पर्सनल डिसीजन है। हाँ, एक बात मैं कहना चाहता हूं, अगर कोई व्यक्ति बहत्तर हजार रुपए की ईएमआई देने की क्षमता रखता है, उसकी इनकम का दस परसेंट, अब ये ईएमआई अगर दस परसेंट ना आपकी इनकम का, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। आप कमाते एक लाख रुपए हैं, बहत्तर हजार रुपए ईएमआई चले जाते हैं, बाकी बचे अट्ठाईस हजार में आप अपना घर चलाते हैं। तो ये बहुत बड़ी संभावनाएं हो सकती हैं अलग-अलग पैरामीटर्स के आधार पर कि आपका इनकम का रूटीन कितना है, कितना पैसा पर मंथ कमाते हैं और उस कमाई का कितना परसेंट आपका ईएमआई है जो आपको भरनी है। ये कैलकुलेशन अगर आप करते हैं तो आप सही तरीके से खुद निर्णय ले सकते हैं। मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि अगर आपकी इनकम एक लाख रुपए महीने होती तो आप कितनी वैल्यू का मकान खरीदते या उस वैल्यू के मकान के आधार पर अपने पैसे को इन्वेस्ट करके बिना लोन लिए अपनी कैपिटल को बढ़ाते, या आपकी इनकम पांच लाख होती या आपकी इनकम पचास हजार होती। आपकी जो भी इनकम है उसके आधार पर अपनी माइंड से सोचकर बताओ कि आपका सही निर्णय क्या होता। मैंने आज आपको बताया वो फाइनेंशियल वायबिलिटी के आधार पर बताया। निर्णय लेने का अधिकार आपके हाथ में है। आपके मन में कोई भी यदि प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे साथ इस वीडियो में एंड तक बने रहने के लिए हृदय की गहराइयों से धन्यवाद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।